हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपनी यूट्यूब चैनल पर। आप स्क्रीन पर देख रहे हैं यह है चावल का मांड, जिसकी हम बहुत ही रामबाण मैजिकल रेमेडी आपके साथ शेयर करने वाले हैं। बालों की कोई भी प्रॉब्लम हो, सफ़ेद बाल हो, बाल झड़ते हो, बाल रूखे सूखे हो, सभी प्रॉब्लम्स को दूर करके बालों को नेचुरल ब्लैक करने में, बालों की लंबाई को बढ़ाने में, बालों को घना और मजबूत करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। तो चावल का मांड आपने कैसे तैयार करना है? चावल तो हर घर में बनते ही हैं, लेकिन अगर आपके घर में रोज़ाना नहीं भी बनते, ज़्यादा नहीं भी बनते, तो क्या करें आप, पाँच चम्मच चावल लीजिए, उसमें दो गिलास पानी की ऐड करें, उन्हें खूब पकाएं। जब पानी इस तरीके से हल्का सा गाढ़ा हो जाए तो गैस का फ्लेम बंद करके इस तरीके से चावल का मांड आपको मिल जाएगा। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटे से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, आपका एक लाइक हमें बहुत मोटिवेट करता है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और शेयर कीजिए जितना भी हो सके। जिन्हें भी बालों की प्रॉब्लम है उनको शेयर करके आप उनकी भी हेल्प कर सकते हैं। तो ये तकरीबन दोस्तों चार चम्मच चावल का मांड है, इसमें सिर्फ दो चीज़ें ऐड करनी है और बालों के लिए मैजिकल गजब की रेमेडी तैयार होगी। आप स्क्रीन पर देख रहे हैं दोस्तों, ये है अमरबेल। अमरबेल को दोस्तों आकाश बेल भी कहा जाता है। मुझे नहीं लगता ऐसा कोई गांव शहर होगा जहां पर आपको किसी पेड़ पर इस तरीके की बेल लटकती हुई दिखाई ना दे। अमरबेल में दोस्तों गजब की प्रॉपर्टीज होती हैं जो बालों को काला करने में, बालों की ग्रोथ को बढ़ाने में बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है। अमरबेल की दोस्तों कोई भी जड़ नहीं होती, ये किसी भी पेड़ पर चढ़कर आसानी से ग्रो कर जाती है और जिस पेड़ पर ये चढ़ती है उस पेड़ से रस को चूसकर हरी भरी रहती है। तो अमरबेल लीजिए दोस्तों, ये आप छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर इनको पीस कर इसका आपको रस निकालना है तकरीबन चार चम्मच। तो इस तरीके से दोस्तों अमरबेल का हमें रस निकालना है तकरीबन चार चम्मच। ये भी हम चावल के मांड में मिक्स करेंगे। इसके बाद दोस्तों आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है एलोवेरा, जो बालों के लिए, स्किन के लिए और हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा गुणकारी है। एलोवेरा का पल्प निकालने के लिए दोस्तों सबसे पहले इसके कांटेदार किनारों को काट लीजिए और कांटेदार किनारों को काटने के बाद इसका ये ऊपर का छिलका उतार लीजिए। सबसे पहले छिलका उतारने के बाद दोस्तों इस तरीके से स्पून की हेल्प से इसका रस निकालेंगे। चाहे तो आप मिक्सी ग्राइंडर की हेल्प से इसका रस निकाल लीजिए, लेकिन मैं स्पून की हेल्प से इस तरीके से इसे रगड़ते हुए इसका रस निकालूंगी। तो इस तरीके से दोस्तों एलोवेरा का पल्प निकालने के बाद हम चावल के मांड और अमरबेल के रस में मिक्स करेंगे। तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद 15 मिनट के लिए इसे रेस्ट के लिए रखेंगे और 15 मिनट के बाद इस रामबाण रेमेडी को क्लीन बालों पर अप्लाई करेंगे। और हाँ दोस्तों, इसकी क्वांटिटी मैंने लंबे घने बालों की लेंथ के हिसाब से ली है, लेकिन अगर आपके बाल छोटे हैं तो दो-दो चम्मच आप तीनों चीज़ों का ले सकते हैं।
और इसे आप स्टोर करके नहीं रख सकते, फ्रेश ही बनाकर फ्रेश ही इसे लगाइए।
तो दोस्तों मैंने स्प्रे बोतल का इस्तेमाल किया है। तो सबसे पहले तो बालों की जड़ों पर अच्छे से लगाएंगे, मांग निकाल निकाल कर। अगर अगर कॉटन की हेल्प से लगा रहे हैं तब भी आप बालों की जड़ों पर अच्छे से लगाइएगा। अच्छा, जब आप पूरे सिर पर बालों की जड़ों पर इस टोनर को लगा लेंगे तो कुछ इस तरीके से आप हल्के हल्के से मसाज करेंगे ताकि ये टोनर बालों की जड़ों के अंदर तक आसानी से जा पाए और आपके बालों को भरपूर पोषण दे सके। और हाँ दोस्तों, ऐसे कमेंट मत कीजिएगा कि आपने बाद का रिजल्ट नहीं दिखाया कि बाल काले हुए या नहीं, क्योंकि ये टोनर ऐसा टोनर है जो बालों को जड़ से काला करने में आ, काम करेगा। इसमें ना तो मेहंदी का हमने इस्तेमाल किया है और ना ही इंडिगो का कि आपको एकदम से कलर मिल जाए अपने बालों पर। तो जड़ से काम करने में देखिए टाइम तो लगता है, ठीक है। तो इस टोनर को दोस्तों आप हफ्ते में दो से तीन बार जरूर लगाएंगे, बिल्कुल इस तरीके से बनाकर इस तरीके से लगाएंगे, मसाज करेंगे फिर, ठीक है। आप चाहे तो पूरा दिन इस टोनर को लगाकर रखें बालों पर, लेकिन आ, कम से कम चार घंटे तक जरूर लगा कर रखिएगा, ठीक है। चार घंटे के बाद आप अपने बालों को धो सकते हैं। अगर पूरा दिन आप लगा कर रख सकते हैं तो पूरा दिन लगा कर रखिए। हफ्ते में दो से तीन बार आप इसका इस्तेमाल जरूर करेंगे, सात से लेकर आठ महीने लगातार आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे दोस्तों, यकीन मानिए। बाल आपके काले होना शुरू हो जाएंगे, बालों की ग्रोथ भी बहुत अच्छी बढ़ेगी, मजबूत होंगे और घने होंगे। Thanks for watching.